Hello frnds, नमस्कार। एक बार फिर आपका अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज़ आज हम बात करने जा रहे हैं आज Himachal Pradesh staff selection commission के द्वारा post code आठ सौ इक्यासी JE Mechanical की लिखित परीक्षा ऑर्गेनाइज करवाई गई थी, ठीक है। तो गाइज़ इस प्रश्न पत्र में जो आपका जीके सेक्शन रहेगा इसे हम आज डिस्कस करेंगे, जिसमें आपका जीके हो गया, आपका Hindi, English, reasoning, current affair हो गया, ये सारे क्वेश्चन शामिल हैं। इन्हें हम आज सॉल्व करने जा रहे हैं। तो गाइज़ आप वीडियो को ज़रूर अंत तक वॉच करिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है और ये सारे क्वेश्चन कभी न कभी आपको किसी अन्य एग्जामिनेशन में देखने को ज़रूर मिल सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, अंत तक वॉच करना है, ठीक है। और गाइज़ आगे बढ़ने से पहले आपसे मेरी गुजारिश है, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को आपने ज़रूर जो है सब्सक्राइब करके ही जाना है, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो यह काम आप ज़रूर करके जाएँ। एंड इस क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ आपको हमारे telegram channel में मिल जाएगी। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट सेक्शन दोनों जगह मिल जाएगा, ज्वाइन आपने हो जाना है, ठीक है। वहाँ पर आपको सारी अपडेट्स मैं डालता रहता हूँ, क्लियर। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस 167 से यहाँ पर शुरू होते हैं जीके के क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर आपके स्क्रीन के सामने, हिमाचल प्रदेश के किस जिले से प्रसिद्ध व्यक्तित्व हवलदार संजय कुमार संबंधित है? तो गाइस जो हवलदार संजय कुमार हैं ये आपके डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर से संबंधित है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सुही मेला मनाया जाता है? तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर हमीर त्यौहार मनाया जाता है? तो गाइस हमीर त्यौहार आपका डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में मनाया जाता है, लेकिन ऑप्शन में नहीं है, तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मसरूर रॉक कट मंदिर है? तो गाइस ये आपके डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ते हैं, क्लियर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? तो गाइस डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स रेज या फिर एक्स किरणों की खोज की गई थी? तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, रोंटजन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पिरिट है, तो गाइस स्पिरिट आपकी एक मिथाइल एल्कोहल है, ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट, टाइफाइड किन के द्वारा होता है? तो गाइस जीवाणु द्वारा, बैक्टीरिया बिल्कुल सही होगा, option D. And next question है, आपको यहाँ पर एंटोनिम बताना है वर्चुअस का, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। एंड फोर्टी का सही आंसर होगा आपके पास यहाँ पर सी, ठीक है। और फोर्टी वन का सही आंसर होगा आपके पास सी। एंड फिर फोर्टी टू का भी सही आंसर होगा। यहाँ पर गाइस थोड़ा कन्फ्यूज़न है क्योंकि सी भी हो सकता है, डी भी हो सकता है। अगर आप में से किसी को पता है तो ज़रूर आपने कमेंट करना है क्योंकि गलत नॉलेज बिल्कुल भी नहीं जानी चाहिए। क्लियर? तो गाइज आप कमेंट कर सकते हैं कि इन दोनों में कुछ कन्फ्यूज़न है। तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, शयन का संधि विच्छेद होगा आपका यहाँ पर ऑप्शन डी शे जमा अन। एंड फोर्टी फोर का आंसर होगा यहाँ पर आपका ए, बेशक का समास होगा यहाँ पर आपका अव्ययीभाव। और फोर्टी फाइव का आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन डी आरोहण, ठीक है, उदय का पर्यायवाची शब्द है। और नाक में दम होना मुहावरे का सही अर्थ है आपका ऑप्शन ए बहुत दुखी होना, ठीक है। या यहाँ पर अगर ऐसा होता कि नाक में दम करना तो आप डेफिनेटली ऑप्शन बी के साथ जाते, तंग करना, लेकिन यहाँ पर होना लिखा है तो ऑप्शन ए सही होगा, ठीक है। आ, तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है एम एस गोपाल कृष्णन किस संगीत वाद्य से जुड़े हुए हैं? तो गाइज ये आपके वायलिन से जुड़े हुए हैं। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, सूर्यमंडल में कौन सा ग्रह का परिक्रमण सबसे मंद है? तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, शुक्र। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी के वायुमंडल का सबसे निकटतम स्तर कौन सा है? तो गाइस ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, ट्रोपोस्फियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो आर्कटिक महासागर सही होगा option C. And next question है, भारत की भूमि सरहदें हैं? तो गाइस ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, पंद्रह हज़ार एक सौ छः किलोमीटर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश की सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो ऑप्शन सी कांगटो सही होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस साल में प्रोजेक्ट टाइगर का शुभारंभ किया गया था? तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान का कौन सा भाग अनुसूचित जनजाति क्षेत्र से संबंधित है? तो गाइस ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, भाग दस, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है? तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपका रीजनिंग का आता है, तो गाइस इसका आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी तीस आएगा, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आपका, इसका आंसर भी सी होगा, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, सी होगा। एंड नाइनटीन का आंसर जो आपका ऑप्शन ए होगा, बुधवार। क्लियर, इसमें कोई भी डॉट नहीं है, जो रीजनिंग के क्वेश्चन बिल्कुल सही है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, कौन सा वेद मायावी नुस्खे से संबंधित है? तो गाइस यह आपका हो जाएगा अथर्ववेद, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मौर्य शासक ने दो हज़ार सॉरी दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में जो है कलिंग युद्ध खेला था? तो अशोक सही होगा, ठीक है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिल्ली सुल्तान ने बारह सौ नाइन्टी फोर ईस्वी में जो है देवगिरी पर आक्रमण किया था? तो जला जलालुद्दीन खिलजी सही होगा, बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकिटिन निकिटिन था, तो गाइज यह एक रशियन व्यापारी था, ऑप्शन सी सही होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी के शासन प्रबंध को क्या कहा जाता? तो अष्टप्रधान कहा जाता था, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, ठीक है। तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, चौरी चौरा की घटना जो 1922 ईस्वी में हुई थी, उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो गाइज इसका सही आंसर होगा option A Lord Reading. And next question है, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर मल्लाऊ किला स्थित है? तो गाइस मल्लाऊ किला आपका डिस्ट्रिक्ट सोलन में है, तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन बिल्कुल ऑप्शन डी सही होगा, नालागढ़ हम कह सकते हैं, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, आ, किस वर्ष में गुरु गोविंद सिंह ने मंडी आ, की मुलाकात की, मुलाकात ली की? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी सोलह सौ एटी फाइव में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर जो है एटर्नल विश्वविद्यालय स्थित है? जो आपके जियो में भी पूछा गया था। तो गाइस इसका आंसर होगा ऑप्शन बी बारू साहिब, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय बैंक ने हाल ही में अनुकूलित बैंकिंग सेवाएं प्रदान करने के लिए रक्षा बलों के साथ भागीदारी की है? तो गाइस ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा, बैंक ऑफ बड़ौदा। तो गाइस क्वेश्चन है, हाल ही में ASSOCHAM enterprise of the century award से किसे सम्मानित किया गया? तो रतन टाटा जी को सम्मानित किया गया है हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, ठीक है। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के सबसे बड़े नवीकरणीय ऊर्जा पार्क के लिए आधारशिला रखी है? तो गाइस ऑप्शन बी सही होगा, गुजरात। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, आ, किस देश ने हाल ही में अपने संविधान में जलवायु लक्ष्यों को जोड़ने के लिए जनमत संग्रह की घोषणा की है? तो गाइस ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा, फ्रांस ने की है। तो यहाँ पर एक और आपका रीजनिंग का क्वेश्चन आता है, तो गाइस इसका सही आंसर बनेगा आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंड हिमाचल प्रदेश के किस जिले में लोसर त्यौहार मनाया जाता है? तो गाइस लोसर त्यौहार आपके दोनों जिलों में मनाया जाता है, किन्नौर और लाहौल स्पीति में, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही होना चाहिए। तो गाइस सोलंग और जो मन आ, मनालसू हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सहायक नदी है? तो व्यास नदी की सहायक नदी है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मुलंग घाटी स्थित है? तो यह आपके लाहौल स्पीति में है मुलंग घाटी।
तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विधानसभा चुनाव हिमाचल प्रदेश में किस साल हुए थे? तो उन्नीस सौ बावन को हुए थे, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में उच्चतम शहरी जनसंख्या है? तो यह आपके डिस्ट्रिक्ट शिमला में है, क्लियर। और सेकंड नंबर पे आपका सोलन आता है और थर्ड पे कांगड़ा, फोर्थ पे आपका मंडी हो गया, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन कुल्लू रियासत की राजधानी किस जगह पर थी? तो गाइज इसका सही आंसर होगा Nagar, option D. And Himachal Pradesh के कुनिहार अधिराज्य का अंतिम राजा या शासक कौन था? तो हरदेव सिंह जी थे, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। और लास्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष में कसौली स्थापित किया गया? तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, 1841 ईस्वी को, ठीक है। तो गाइज थैंक यू, और इस तरह के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए वीडियो को आपको ज़रूर शेयर कर देना, लाइक कर देना, ठीक है। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। Bye bye, take care.